दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम, Desh Rojana यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों, हरियाणा में चुनावी महाभारत शुरू हो गया है, नामांकन की आखिरी तारीख भी आ गई है और भाजपा ने तो लगभग अपने सभी प्रत्याशी दो तीन को छोड़कर पूरे हरियाणा में उनके नाम घोषित कर दिए गए हैं। हालांकि इस मामले में कांग्रेस अभी पिछड़ती नज़र आ रही है, लेकिन वो भी अब कुछ चूंकि समय नहीं बचा है, नामांकन के लिए समय नहीं बचा है, तो किसी भी समय कांग्रेस की भी सूची उम्मीदवारों की कभी भी किसी भी क्षण किसी भी पल आ सकती है। लेकिन दोस्तों, जैसे कि चुनाव शुरू हो चुके हैं, नामांकन भरे जा रहे हैं, तो कुछ सीटें हरियाणा की ऐसी होती हैं जो बहुत ही रोचक होती हैं और जो वहाँ के कैंडिडेट होते हैं आमतौर पर कुछ खास गिने चुने कैंडिडेट्स के बीच में ही महासंग्राम हर चुनाव में होता है। यूं तो हरियाणा में कई सीटें हैं, लेकिन मैं फरीदाबाद संसदीय क्षेत्र की बात करूं या फरीदाबाद ज़िले की बात करूं तो फरीदाबाद ज़िले की एक सीट है बल्लभगढ़ के साथ वाली और पलवल के बीच वाली पृथला विधानसभा क्षेत्र। यह परिसीमन में 2009 में अस्तित्व में आई थी और जब यहाँ 2009 में चुनाव हुआ तो कांग्रेस के Raghuvir tewatia ने चुनाव जीता। उन्हें मिले थे चौंतीस हजार छः सौ सैंतालीस वोट और वो नंबर वन रहे थे। Tek Chand Sharma बसपा से लड़े, लेकिन उनको इकतीस हजार चार सौ बानवे वोट मिले। आप देखते रहिए, बारीकी से देखिएगा कि इस सीट पे जो भी उम्मीदवार लड़ते हैं, चाहे कोई किसी पार्टी का हो चाहे आज़ाद हो, घमासान पूरा होता है और उनके जीत का मार्जिन बहुत मामूली रहता है। तो इस चीज़ को आप ध्यान से देखिएगा। मैंने जैसे बताया, Raghuvir tewatia को चौंतीस हज़ार छः सौ सैंतालीस मिले और वो विजयी रहे। Tek Chand sharma बसपा के टिकट पर लड़े और उनको इकतीस हज़ार चार सौ बानवे वोट मिले, यानी वही दो तीन हज़ार का फर्क। और nayan pal rawat जो राजपूत समाज से हैं, वो भी इस पर जो है लड़े और उनको मिले ग्यारह हजार सात सौ इकहत्तर वोट, ग्यारह हजार सात सौ इकहत्तर वोट। तो ये तो रहा पृथला सीट का जब पहला चुनाव हुआ था उसका रिजल्ट। अब हम आ जाते हैं दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार चौदह के चुनाव में। तो दोस्तों इसमें क्या खास बात है? इसमें ये बात है कि जो पिछली बार 2009 के चुनाव में Tek Chand sharma दूसरे नंबर पर रहे थे बसपा के टिकट पर लड़ते हुए, 2014 में Tek Chand sharma बसपा के टिकट पर फिर लड़े और उनको वोट मिले सैंतीस हजार एक सौ अठहत्तर। लेकिन इस बार Raghuvir tewatia तीसरे नंबर पर पहुंच गए, दूसरे नंबर पर रहे nayan pal rawat, उनको जो भाजपा से लड़े उनको मिले पैंतीस हजार सात सौ छियानवे। Raghuvir tewatia को चौंतीस हजार सात सौ तिरपन वोट मिले, यानी चौंतीस से सैंतीस के बीच दो तीन हजार का अंतर में ही तीनों प्रत्याशियों के वोट रहा। और ये कोई दो, दो चुनावों की बात नहीं है, तीसरे चुनाव पर आ जाते हैं। 2019 का जब चुनाव हुआ तो एक बात मैं पिछले में भूल गया, 2014 वाले में जो खास बात थी उस चुनाव में कि उस समय तक 2014 में मोदी जी की लहर शुरू हो गई थी, बल्कि आंधी बन रही थी। उस दौर में भी बसपा ने, बसपा के Tek Chand sharma ने चुनाव जीता और भाजपा के nayan pal rawat को हराया, लेकिन मार्जिन वही दो ढाई हजार का रहता है। जीतने वाले को सैंतीस हजार एक सौ अठहत्तर और दूसरे नंबर पर nayan pal rawat को पैंतीस हजार सात सौ छियानवे। और Raghuvir tewatia कांग्रेस के जो उम्मीदवार थे वो भी कोई बहुत ज्यादा पीछे नहीं रहे, उनको भी चौंतीस हजार सात सौ तिरपन वोट मिले। यानी इसमें देखने वाली बात यह है कि मार्जिन बहुत थोड़ा रहता, दो तीन हजार के एक बार को छोड़ के दो तीन हजार के हेर फेर में ही ये मुकाबला होता है। और कहने का तात्पर्य मेरा ये है कि चाहे कोई आज़ाद उम्मीदवार लड़े, चाहे कोई छोटी पार्टी से लड़े, चाहे बड़ी पार्टी से लड़े, आमतौर पर इन्हीं महारथियों में चुनावी संग्राम होता है और एक दूसरे को जमकर टक्कर देते हैं। और बेशक इनमें से तीनों में से कोई भी जीत जाए, लेकिन अंतर दोस्तों वही दो तीन हजार का जीत का अंतर होता है। अब हम आते हैं पिछले चुनाव पर। 2019 का जो चुनाव परिणाम था उसमें nayan pal rawat आज़ाद उम्मीदवार के रूप में खड़े हुए। अब वो तीसरी बार इस चुनाव मैदान में कूदे थे, लेकिन वो हार नहीं मान रहे थे। कई बार जो ये सारा ग्रामीण इलाका है तो ग्रामीण में थोड़ा इमोशन वोट बहुत होता है, इमोशन वाला। तो वहाँ के गांवों में जिस तरीके से इमोशनली nayan pal rawat ने अपना चुनाव प्रचार किया कि हर बार मैं चुनाव लड़ रहा हूं, आप दूसरों को जिताते हो, मुझे क्यों नहीं जिताते, मेरा नंबर क्यों नहीं आता। बस पृथला क्षेत्र के वोटरों को यही बात लग गई और उन्होंने कांग्रेस, भाजपा और जो अन्य निर्दलीय थे उन सबको पीछे छोड़ते हुए 2019 के चुनाव में nayan pal rawat को निर्दलीय के रूप में जिताने का काम किया। nayan pal rawat को चौंसठ हजार छह सौ पच्चीस वोट मिले, लेकिन इस बार जो जीत का अंतर था वो थोड़ा बड़ा हो गया। कांग्रेस के Raghuvir tewatia फिर मैदान में थे, लेकिन वो nayan pal rawat के मुकाबले में चौंसठ हजार छः सौ पच्चीस वोटों के मुकाबले में अड़तालीस हजार एक सौ छियानवे वोट ही ले पाए। इस पिछले चुनावों में जो है ये चुनावी अंतर अचानक बढ़ गया, लेकिन इस बार चुनाव में पिछले बार जो था, जो 2019 का, tekchand sharma मैदान में नहीं थे। tekchand sharma शांत रहे, वो भाजपा का टिकट चाहते थे, उन्हें टिकट नहीं मिला और सोनपाल सिंह भाजपा के उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़े, लेकिन भाजपा के सोनपाल इस बार भी कोई बहुत बड़ा करिश्मा नहीं दिखा पाए, उनको मात्र इक्कीस हजार तीन सौ बाईस वोट मिले। इसमें क्या एक दो तीन खास मुद्दे हैं कि पिछले तीन चुनावों में भाजपा के लिए पृथला में सूखा ही सूखा है, उनका कभी उम्मीदवार मोदी लहर में भी नहीं जीता। तो लेकिन इस बार जो है भाजपा ने बसपा के विधायक रहे tekchand sharma को अपना प्रत्याशी बनाया, अपना उम्मीदवार बनाया है। देखते हैं क्या Tek Chand Sharma भाजपा कैंडिडेट के रूप में पृथला में भाजपा का सूखा खत्म कर सकते हैं? ये लोगों की इस बात पर नज़र रहेगी। लेकिन दोस्तों, पृथला सीट से इस बार Nayan Pal rawat भी भाजपा टिकट के बड़े प्रबल दावेदार थे। इस पर हम पहले भी एक वीडियो बना चुके हैं। उन्होंने आरोप प्रत्यारोप लगाया कि भाई किसने उनको टिकट नहीं लेने दिया और किस, आ, किसने खुंदक निकाली। लेकिन दोस्तों, Nayan Pal rawat ने चौथी बार भी हार नहीं मानी है और उनका दावा है कि बेशक भाजपा ने मुझे टिकट नहीं दिया, बसपा के पूर्व विधायक को टिकट दे दिया, लेकिन मैं जनता का उम्मीदवार हूं, जनता के उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ूंगा। और वो दावा कर रहे हैं, पार्टी ने मुझे टिकट नहीं दिया लेकिन क्षेत्र की जनता ने मुझे अपना उम्मीदवार बनाया है और मैं उनकी उम्मीदों पर खरा उतरूंगा। जो माहौल वहां पर दिख रहा है पृथला में, तो बहुत महाभारत बचने वाला है। क्योंकि ये तो मैंने ये प्रमुख जो आपस में एक दूसरे के खिलाफ चुनाव लड़ते रहे हैं उनकी बात कर ली, लेकिन भाजपा में के विद्रोही उम्मीदवार, दो तीन उम्मीदवारों के और चुनाव लड़ने की बात कही जा रही है। इसमें दीपक डावर की बात हो, हो रही है, पंडित सुखबीर की बात हो रही है, वो भी ताल ठोक रहे हैं। अभी तक तो ताल ठोक रहे हैं कि हम भी चुनाव लड़ेंगे। और चूंकि पृथला सीट जो चौंकाने वाले नतीजे देती रही है, तो अन्य पार्टियों के भी उम्मीदवार लड़ रहे हैं। इनेलो गठबंधन, इनेलो बसपा गठबंधन का भी चुनाव लड़ का चुनाव लड़ रहा है और आज समाज पार्टी और जजपा का भी उम्मीदवार यहाँ पर चुनाव लड़ रहा है। लेकिन कहा कुछ नहीं जा सकता, महाभारत पूरा है। सारे उम्मीदवार जो प्रमुख मैंने नाम बताए, एक दूसरे को कट्टर दे कट्टर टक्कर देने की, जबरदस्त टक्कर देने की स्थिति में लग रहे हैं। लेकिन जो कुछ और विद्रोही उम्मीदवार हैं, उनमें से भी क्या कोई छुपा रुस्तम निकलेगा? तो दोस्तों, कहा कुछ नहीं जा सकता, लेकिन ये तय है, ये ग्रामीण क्षेत्र की पृथला विधानसभा सीट पर बहुत ही रोचक मुकाबला होने जा रहा है। कौन जीतेगा ये तो भविष्य के गर्भ में है, लेकिन प्रदेश में ये सी, इस सीट पर सबकी नज़र रहेगी कि कौन सा योद्धा कौन किस योद्धा को पटकनी देता है। तो दोस्तों, देखते रहिए Desh Rojana. मिलते हैं कल फिर एक नए मुद्दे पर। जय हिंद, जय भारत, जय संविधान।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।